तो बच्चों सभी का स्वागत है, देखो मात्र हमारे पास दो महीने बच्चा है, एग स्टडी समझे नहीं आ रहे करे तो करे कैसे तक पर्सेंटेज बन जाए, मतलब यह बताओ, मतलब किसका भी मन नहीं करता है कि पर्सेंटेज बने है, ठीक है नौ, देखो हर एक बच्च पर्सेंट ज्यादा आ जाता है, तो आपको क्या करना है, बिल्कुल एक स्ट्रेटेजी के साथ पढ़ाई करना है, ताकि टापर बन जाए, आज मैं बताओंगा, मतलब कि कौम पढ़कर भी कितना बढ़िया से बढ़िया नंबर कैसे लाए जा सकता है, ठीक है, मतलब 21 दिन का स्टॉडी पढ़िया क्या है, बहुत बढ़िया समयाल समझाने की आपको कोसिश करें गा, वीडियो पूरा देखकर जाने की अगर आपको पर्सेंट लाना है, तो इतना भीड में आपको अलग होना है, बहुत ज्यादा है, तीसलाग सैंतिराग ऐसे ही, मतलब बहुत ज् काना है परसेंटेज हमें लाना है भॉकाल करना है परसेंटेज लाएंगे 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 परसेंटेज लाएंगे ठीक है एक इस दिन का स्टडी प्लान क्या है जैसे यह बताओ कितने लोग ऐसे सरावी को देखें हो सरावी को क्या करता है सराव का एडिक्षन लग गया उसको मलत सराव का उससे लट लग गया है जिसका भी किसी भी चीज का अगर लट लग जाए तो छूटता ही नहीं साला मलत दिक्कत ही है अगर एडिक्षन होगे न तो छूटेगा ही आपको क्या करणा है एक्जाम से पहले एस्टोडी का एडिक्सन लगाना है जैसे सराबी को सराब का एडिक्सन है एडिक्सन को स्टुडेंट को स्टोडी करने का एडिक्शन लगाना पड़ेगा और एडिक्शन कैसे लगेगा इसी 21 दिन का study plans से ठीक है तो 21 दिन का जो हमारा study plan है उसी का हम क्या करेंगे एडिक्शन लगाएंगे study करने का addiction मतलब पढ़ने का लत पढ़ने का लत में अधे कैसे लग आते हैं यहां पर देखों अगर मानलोख कोई वी सराब यह ता पहले बाभ वह गोई एक बिलुशक्षा पीये यहां पर देख लिजिए ठीक है ना देखो बबू मतलब कि एकोईस दिन का मतलब यहां क्या है एकोईस दिन का मतलब कितना है तीन सब्ता है तो यहां पर तीन सब्ता है यहां पर पहिल का सब्ता हो गया मतलब साथ दिन में यहां पर दूसरा सब्ता हो गया यहाँ पर तीसरा सब्ता हो गया ठीक है एक कोईस दिन यह पढ़ के ऐसे देख लेना जिन्दगी बदल देगी यह कीन मानू मेरा ठीक है नहीं पढ़ने का एडिक्सन लग जाएगा लग गया ना तो परसेंडेज बनेगा अगर परसेंडेज बनेगा ना तो भौकाल होगा ठीक है बगू तो समझेए ना तो हमें क्या करने है पढ़ाई करने के लगत लगा ना तो एक कोईस दिन का यहाँ आपने स्टोडी पुलाने पोहिल का सब्ता दूसर का सब्ता तीसर का सब्ता पोहिल का सब्ता दूसर का सब्ता या तीसर का सब्ता ठीक है तब पोहिल का सब्ता हमें आपको कैसे पढ़ना है बढ़िया समझ लीजिए पोहिल का सब्ता मतलब साथ दिन होता है बोलोगे सर जी पोहिल का सब्ता में साथ दिन इसमें भी साथ दिन और इसमें भी साथ दिन ठीक है न, बलब साथ दिन होता है ठीक है न, इसमें पोहिल के सब्ता में साथ दिन दूसर का सब्ता में साथ दिन तीसर का सब्ता में साथ दिन साथ दिन में से यहाँ पर क्या करो छौव और येक में बाट लो छौव दिन यहाँ हो गया फिर से यहाँ करो छौव और येक दिन में बाट लो छौव दिन आपका यहाँ हो गया और येक दिन यहाँ पर ये हो गया फिर साथ को क्या करो इस वर करो फिर से च зр इस बर एक में बटलो ठीक है जोड़िन हो गया अब अब मतलो यहां समझें सब्सक्राइज करना पड़ेगा ठीक है नो कैसे करना पड़ेका समझ ले तभी efforts दिन का शटाड़ी प्लान है तभी समाढ़ाईगा तो भी लट लगए तो भी परसेंटेज बनेगा ऐसे ही परसेंटेज नहीं बने जाता है सब्सक्राइब कुछ करना पड़ता है बढ़ियां सब देखो यहां पर समझने कोशिज करो मैं परसेंटेज आएगा तो आएगा इतना जानो ठीक है देखिए तो बाभु छौद दिन होगी आपका अब चौद दिन में कैसे चौद दिन में कैसे स्टडी करेंगे चौद दिन परहल का मतले एक अग्षाओ घंटा बोलेगों सब्सक्राइब करना पड़ता है नहीं कर दो लागने के लिए जरूरी है कि आप पढ़ने का बैठने का आधित नहीं हुआ तो ठीक है न अब तब पहलने करें हैं बैठने का जाना कमा पढ़नेका इंआ पर देहों तर यह घंटा कितना हैं वक गहनंटा क्यों सब्सक्राइब करने अब मलत चौद देली आहिंए नहीं पढ़ने सहरा ही एक विश्दिन के स्टॉटी कोलाय got तो मतलूब कि बिल्कुल समाये ना सा 즐ी्च हमें नौ से दस है और नौ नौसे दस दस को साथ तो साथ तूसाइट तो साथ ठीक है मायलों के से से अगर मालों हम कहा है कि यह से कृल का मा advis कि अगर साथ बज़े से रात में साथ बज़े से आठ साथ बज़े से आठ बज़े तक रात में अगर एगंटा पढ़ रहे हैं तो पढ़ो डेली छौव दिन पढ़ो अगर पढ़ रहे हैं नो डेली छौव दिन तो डेली छौव दिन पढ़ना आपको एक दिन भी दिन नहीं परौर ख not a चौकर लें कुछ शौवल बिल्कुल साथिट न इन चौकर से बहुत परऊताaste की सब्सक्राइल सब्सक्राइब समझेर्टक्अ संब्सक्राइब मैं तो इसो अचरे ओगे 25 चाओ तुम पर उर्फ इसे घंटाइब यह रात में तो कैसे भी करके गंटर निकालो बिलकुल मतलिए एक दिन क्या करना है मौज करना पबजी खलना है तो पबजी खलो जो भी करना हो कर एक दिन राम से बनिया से एक दिन पढ़ाई मत करो दूसार का सब्ता दूसार का सब्ता बाब डोज बढ़ाना है क्या करना है डोज बढ़ाना है डोज लेकर जाना है कितना गंटा और बढ़ाना दूसार का सब्ता में आपको बाब दूदू गंटा पढ़ना है कितना पढ़ना है दूसार का सब्ता से दूदू गंटा ताल अब दो घंटा पढ़ना चाहतीं कितने घंटा दो घंटा चौट दो घंटा पढ़ोगे और एक दिन क्या और रेस्ट करोगे एक दिन क्या कर रेश्ट परते तो चुला ऑनेका एक 12 आणदोर पर्षेंटेज्ट तुम्हारा बनेगा कर देंगो लिए बत आता कर दूब क पढ़ने का मन नी करोगे ना फिर भी तुमारा मन करेगा पढ़ाई करने का या मैं बोल रहा हूं जैसे बोल रहा हूं वह से देखो अब ती सरकास अता में बाभू एक घंडा पढ़ा देना आपको तीन तीन गंडा पढ़ना है छोग दिन ठीके नो फिर से घंडा रिष्ट तो कहाने का मतलब ही है कि 21 दिन में आपको तीन गंडा तो अराम करना है तो अठारे दिन मातर अठारे दिन पढ़ना है लेकिन बिल्कुल लागतार है अगर सोच लियो साथ से आठ तो साथ से आठ डेली की डेली कौनो बहाना नहीं कौनो बहाना नहीं चलेगा ठीक है अग अब तुमारा क्या हो जाएगा कौनों बाहना नहीं चलेगा इतना समझो पूरा कुछ त्यार रखो समझ रहा है तो 21 दिन ऐसे ही आपको करना है उसके बाद से आपको ऐसे ही लत लगज जाएगा ठीक है पर सेंटेज बनेगा यहां पर जो भी पढ़ना एक्जाम और पढ़न ही लाना